लिकें, योगी जिने साफ तॉर पर बता दिया है, उनकी सरकार ने, उनके पुलिस प्रशासन ने ये साफ तॉर पर बता दिया है कि अगर इस तरह की भड़काओ नारे बाजी होगी, तो किसी को भी बक्षा नहीं जाएगा क्या कह रहें इसपर भारतिय जनितापाटी के जो स्पोक्स पर्सन है राकिषतर पाटी और साथी सार समाजवादी पाटी के आशीश सिंग सुनी अ सरतन से जुदा के नारे लगा करके जान बूच करके भै फैलाने का जो भी प्रयास कर रहे हैं ऐसे लोगों पर कठोरता से कारवाई होगी यह सरतन से जुदा के नारे एक फैशन सपन गया है जब देखिए तब इस तरह के नारे लगा करके लोगों को भै में डालने का प्रयास किया जता है ये कोई मजहभी नारा नहीं है ये भै और आतंक ब्याप्त करने वाला एक नारा है इस नारे को उत्तरप्रदेश की सर्जमी पर स्वीकार नहीं कहा जा सकता और जिन लोगों ने भी नारा लगाने का काम किया है उनको चिन्हित करके उनके खिलाफ ठोस और कठोर करवाई होगी किसी भी प्रकार की नारे बाजी जो आपत्ती जनक हो जो देश के माहौल को खराब करती हो वो किसी भी तरीके से शोबनियन नहीं है ऐसे लोग जो इस तरीके की नारे बाजी करते हैं उनके खिलाफ निश्चित रूप से देश के कानून के तहट जो करवाई बनती है वो करनी चाहिए सरकार को सुनिश्चित करना चाहिए कि भविश्य में इस तरीके की नारे बाजी ना हो जिससे हमारे देश का, हमारे समाज का जो माहौल है वो खराब ना हो चंद लोगों की बजा से चले तो कम से कम ये एक ऐसा मुद्दा है जोस पर पक्ष हो विपक्ष हो वो एकमत है और वो ये कह रहे हैं कि देश का माहौल बेगारने की कोशिश अगर कोई भी कर रहा है तो उसका सुलूख यही होना चाहिए, गानून अपना काम करेगा और ये होना ही चाहिए, आक्शन होना चाहिए लेकिन जो मौलाना है, मौलवी है या पर जो हिंदू धर्म गुरू है, वो इस पूरे मामले को, इस पूरे प्रक्रण को किस तरह से देख रहे हैं, वो भी सुलूख नारे लगाए, आप उसके कड़ी कारवाई होगी चाहिए, इसका क्या उचिता है, सरतन्त जुदा करने का अमल तो यजीद ने किया था, तो इमाम हुसैन के अनुयाईयों को इस तरह के नारे नही लगाना चाहिए, जिससे समाज में खराप संदेज जाए, हम इमाम हुसैन के पैगाम को आम करने के लिए महरम मनाती हैं, ना के हम यजीद के पैगाम को आम करने के लिए महरम मना रहे हैं, तो मदहभी जलूसों में इस तरह की नारे बादी अफसोसनाक है, जिसको नहीं करना चाहिए, और मैं इसकी सख्त अलफाद में मदह मत करता हूँ. तो गलत मेसेज ना दिया जाए और कोई भी इसे एकसेप्ट नहीं करता है नहीं इसको सपोर्ट करता हुआ नजरा था है लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स सेग्मेंट की तरफ और हम बात कर रहे हैं शहर शहर किस तरह का जल अटाक देखने को मिल रहा है क्या बार बार जिस तरह की तस्वीरे सामने निकल करा रही है क्या वो सब कुछ उजार देगी और कहां कहां ये जर अटाक देखने को मिल रहा है वो कौन कौन से शहर हैं देश के खरीब नौर राज्जी ऐसे हैं जहां पर आइमधी का रेड अलर्ट जारी हुआ है इसमें महराश्र है इसमें गुजरात है इसमें उत्रप्रदेश है, बेहार है, राधस्थान है जहां पर रेड अलर्ट जारी किया गया है उदर उत्राखन की बात करें, हिमाचर की बात करें सिक्किम हो, असम हो, यहां भी अलर्ट जारी किया गया है दिल्ली में बारिश के बाद कई इलाकों में जल भराव देखा जा रहा है और दिल्ली में अगले दो दिनों के लिए येलो इलर्ट जारी किया गया है यहां उत्तरफदेश, नौइडा की बात करें, घाजियाबाद की बात करें, उधर मेरच, बाकपत की बात करें, तो यहां भी बारिश का अनुमान लगाया गया है, 36 गड़ की बात करें, तो यहां की कई इलाकों में इसा के पूरी तरह से जलमत्न है, करनाटक की बात करूँ तो करनाचक के भी क्ई आलागों में बारिष ने कहर बरपाया हुआ है कोहराँ महां पर मचा हुआ है उत्राखंड में पहाडों पर तो आप देखी रहे हैं फिसक aten बात करें किस तरह से वहाँ पर जो पहाड हैं दरक रहे हैं इसमजा से लेकिन अगर मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको तस्वीर दिखाऊं गुजरात की क्योंकि वहाँ से डराने वाली तस्वीरे सामने निकल कर इस वक्त आ रही है जिस तरह से बार बारिश से वहाँ पर हाल बेहाल हो रहा है आप देखे किस तरह से नदिया जबर्दस तरीके से उफान पर है जो डांस है उनके गेट वहाँ पर खोलने पड़ रहे हैं हर जगा से इसी तरह की जो तस्वीरे हैं वो निकल कर सामने आ रही है लेकिन ये गुजरात आप देख रही है जहां पर आम जन जीवन जो है वो अस्त व्यस्त हो चुका है और वहाँ पर बारिश बार जो बार का पानी है वो लोगों के घरों तक बुस रहा है जो निचले अलाके हैं खास वार पर अगर बात करें तो वहाँ पर खासी दिक्कत हो रही है जो तमाम लोग निचले अलाकों में रहे रहे थे वो खाली करा लिये गए हैं लोगों को सुरक्षिस्थान तक पहुचा दिया गया है लेकिन यहाँ देखें किस तरह से और इनसान तो इनसान बलकि आप मवेशी देखिए जानवर देखिए वहाँ पर खोब ही बचारे परिशान हैं अब इनसान खुद को बचाए या जो अपने जानवर है उनको बचाए आखिर क्या करें ये देखें किस तरह की स्थिती यहां पर हो गई है, इंसान हो, जानवर हो, हर कोई खुद्रत के इस कहर और ये महाराश्यू के तस्वीरे इस वक्त आप देख रहे हैं कि खुद्रत के कहर के आगे हर कोई बेबस यहां पर नजर आ रहा है, रेजलर जारी किया गया है, और इं कर लेते हैं देखिए यह उत्रा खंड की देराद उनकी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं कि वहां पर किस तरह से पहार दरक रहे हैं क्या स्थिति उस वक्त वहां पर हो गई है जगा जगा पर घूस खलन की जो तस्वीरें है वो निकल कर सामने आ रही है लेकिन सिर्फ उत्राखंड गुजरात या माहराश रही नहीं असम का हाल भी बेहाल है दिल्ली हो और बाकी इलाकों का क्या हाल है बाकी शेहरों का क्या हाल है दिखा रहे हैं आपको इस रिपॉर्ट के जरी सेला हहकार और मौते हहकारी बारिश ने पूरव से पश्रिंप और उत्तर से लेकर दक्षण तक कहर बरपाया हुआ कहीं सैलाम तो कहीं हहकार वाली स्थिती है पहार दरक रहे हैं, नदियां उभान पर है, देश भर के कई राज्जों में भारी बारिश के बाद बेहत बुरा हाल है मुंबय, गुज्राव, मद्रीडेश समेट कई राज्जों में भारी बारिश की वज़ा से जन्दकी थम सी गए है उदर असम में बार से हाहा कार मचा हुआ है और अब तक 90 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है उत्रा खंड में भारी बारिश की वज़ा से हुए भूसकलन के बाद कई जिलों का संपर्क अन्य जगहों से कट गया है गुजराद का हाल भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला जुलाई में मौनसून का आफ़त काल हर किसी को परिशान किये हुए है माद्य प्रदेश में बादलों का विद्रोह नजर आ रहा है तो सूरत पानी पानी है दौरका में भारी बारिश ते मकान गिर रहे है कहीं पहार तोड़ाफत है तो कहीं मुसीबत मुसलाधार इंसान तो इंसान जानवर भी परिशान हो रही है मौनसून की डरावनी रफ्तार का कहर पश्च में गुजराद पर बरपा है गुजराद के मांगरों, गिर, तलाला, मालिया हटीना और जुनागर समेत गिर सुमनाथ जिलों के आसपास के अन्यक शेत्रों में बारिश ने भारी तबाही मचाई हुई है गुजराद के बुख्य मंतरी भूपेंद्र पटेल ने भारी बारिश दे हुए नुकसान का अंकलन करने के लिए जुनागर और पास के ही गिर सुमनाथ जिले के कुछ हिस्सों का हवाई सर्वेक्शन किया स्तीती का जाइजा लिया उधर उत्तर प्रदेश में भिबार सेक काई जिलों में हाहाकार मचा हुआ है लखenगर खीरी में दुदवा नैशनल पार्क में पानी भर जाने से हाथियों से निगरानी की जा रखी है बाहारों पर हो रही लगकार बर्सात के चलते नेपाल की नदियों ने उत्त्र प्रदेश के लखenपूर खीरी में कहर बर पाया हुआ है हालत ये है कि बार का पानी हाईवे तक पहुँच गया लखीमपूर पीरिभीत हाईवे पर नादे की तरह बहाव को देखते हुए प्रशासर ने आवा गमन बंद कर दिया है तो वहीं भारत नेपाल की सीमा से सटे दुद्वा नेशनल पार्ग के जंगलों में भी जल प्रले नजर आने लगी है कहीं सेलाब तो कहीं हाहाकार वाली स्थिती है कहीं गारियां बह गई हैं तो कहीं लोग मानों ऐसा लग रहा है कि जैसे पानी को इंबरबादी की कहानी लिख रहा हूँ क्या उत्तर प्रदेश, क्या बिहार, क्या करनाटक और क्या गुजराद बहारों का हाल तो पहले से ही बेहाल है जहां देखो वहां बाहर बारश ने आखबत मचाई हुई है कई राज़ों में बार्ट का खद्रा है तो कहीं बारश से जल जमाफ की दिखत